एमएसपी सहित कई मांगों को लेकर किसानों का आंदोलन जारी है और आज प्रदर्शनकारी किसान ट्रेनों का चक्का जाम कर रहे हैं। प्रदर्शनकारी किसान पंजाब और हरियाणा में लगभग 60 स्थानों पर दोपहर 12 बजे से शाम 4 बजे तक 4 घंटे का Rail Roko प्रदर्शन कर रहे हैं। विरोध प्रदर्शन के कारण इन क्षेत्रों में ट्रेनें शेड्यूल में व्यवधान आने की आशंका है। Rail Roko प्रदर्शन से पहले अंबाला में धारा 144 लागू कर दी गई और ऐसी जानकारी सामने आई है कि पुलिस कई किसान यूनियन नेताओं के घर पहुंची। वहीं अधिकारियों ने संभावित गड़बड़ी को कम करने के लिए एहतियाती कदम उठाए हैं। किसान एमएसपी पर कानून की गारंटी समेत कई मांगों को लेकर आंदोलन है। Rail Roko प्रदर्शन में देश के और भी कई किसान संगठन शामिल हो सकते हैं। किसान मजदूर मोर्चा के नेता सरवन सिंह पंढेर ने कहा है कि सैकड़ों किसान फिरोजपुर, अमृतसर, रूपनगर और गुरदासपुर समेत पंजाब और हरियाणा में कई जिलों में रेलवे ट्रैक पर बैठे हुए हैं। किसान एमएसपी पर कानून बनाए जाने की मांग कर रहे हैं। वहीं संयुक्त किसान मोर्चा की ओर से एमएसपी पर दालों, मक्का और कपास की गारंटीकृत खरीद के संबंध में केंद्र के प्रस्ताव को खारिज करने के बाद इस विरोध प्रदर्शन का निर्णय लिया गया। किसान नेता जगजीत सिंह डल्लेवाल ने स्वामीनाथन आयोग के सी टू प्लस फिफ्टी प्रतिशत फॉर्मूले को आधार बताते हुए सभी फसलों पर एमएसपी के लिए कानूनी गारंटी के महत्व पर जोर दिया है। केएमएम के समन्वयक डल्लेवाल ने पाम तेल जैसे आयात पर सरकार के पर्याप्त खर्च की ओर इशारा करते हुए उन दावों को खारिज कर दिया कि सभी फसलों पर एमएसपी प्रदान करना वित्तीय रूप से बोझिल होगा। वहीं जगजीत सिंह ने इस बात पर जोर दिया है कि किसानों को स्वामीनाथन आयोग द्वारा की गई सिफारिश के अनुसार सी टू प्लस फिफ्टी प्रतिशत फॉर्मूले के तहत सभी फसलों पर एमएसपी मिलने चाहिए। उन्होंने उस दावे को भी खारिज कर दिया है जिसमें कहा गया है कि एमएसपी की वजह से सरकारी खर्च बढ़ेगा। उन्होंने कहा कि केंद्र विदेशों से एक दशमलव अड़तीस लाख करोड़ रुपए का पाम तेल आयात करता है, लेकिन वह किसानों को सभी फसलों पर एमएसपी नहीं दे पा रहा है। किसान नेता डल्लेवाल ने कहा कि सरकार को अपनी जिम्मेदारी से भागना नहीं चाहिए। देश के किसानों को बचाने के लिए एमएसपी पर कानून बनाना चाहिए। किसान नेताओं ने बताया है कि पंजाब और हरियाणा में किसान रेलवे ट्रैक पर बैठकर प्रदर्शन कर रहे हैं। वहीं प्रदर्शनकारी किसान फिरोजपुर, अमृतसर, रूपनगर, गुरदासपुर जिलों सहित पंजाब में कई स्थानों पर रेलवे ट्रैक पर बैठे हुए हैं। उनका Rail Roko आंदोलन 4 घंटे चलने वाला है।